मैंने उस दिन सभा में क्या सीखा? इस पूरे समय मुझे अपने पतियों पर, अपनी शक्ति पर विश्वास था। मुझे विश्वास था कि क्योंकि वे मुझसे प्यार करते हैं, इसलिए वे मेरे लिए कुछ भी करेंगे। लेकिन अब मैंने देखा कि यद्यपि वे मुझसे प्यार करते थे, उतना ही जितना शायद कोई भी आदमी प्यार कर सकता है, लेकिन अन्य चीजें भी थीं जो उन्हें अधिक पसंद थीं। सम्मान, एक दूसरे के प्रति वफादारी, प्रतिष्ठा की उनकी धारणाएँ उनके लिए मेरी पीड़ा से अधिक महत्वपूर्ण थीं। वे बाद में बदला लेंगे, हाँ, लेकिन केवल तभी जब उन्हें लगे कि परिस्थितियाँ उन्हें वीरतापूर्ण प्रसिद्धि दिलाएँगी। एक महिला इस तरह नहीं सोचती। अगर उस दिन मेरे बस में होता तो मैं उन्हें बचाने के लिए खुद को आगे कर देती। मुझे इसकी परवाह नहीं होती कि कोई क्या सोचता है। मेरी ज़रूरत के समय उन्होंने जो चुनाव किया, उससे हमारे रिश्ते में कुछ बदलाव आया। भविष्य में मैं अब उन पर पूरी तरह निर्भर नहीं रहूँगी। और जब मैंने खुद को चोट से बचाने का ध्यान रखा, तो यह उनसे भी उतना ही था जितना हमारे दुश्मनों से।
वह एक महिला है जो पुरुषों की दुनिया में अपनी किस्मत गढ़ने की कोशिश कर रही है। और मैं भी। कभी कभी आपके सबसे करीबी लोग ही आपको सबसे ज़्यादा दुख पहुंचाते हैं। अंततः केवल आप ही आप पर वास्तव में भरोसा कर सकते हैं। प्यार में सबसे मज़बूत बंधन को तोड़ने की ताकत होती है। तिरस्कृत महिला से अधिक खतरनाक कुछ भी नहीं है। अतीत हमें आकार दे सकता है, लेकिन यह हमें परिभाषित नहीं करता। हम सभी महानता के लिए सक्षम हैं, बशर्ते हमें खुद पर विश्वास हो। जीवन तूफ़ान के गुजरने का इंतज़ार करने के बारे में नहीं है, बल्कि बारिश में नृत्य करना सीखने के बारे में है। सच्ची ताकत अपनी खामियों को स्वीकार करने और गलतियों से सीखने में निहित है। हमारा भाग्य कभी भी पूरी तरह से निर्धारित नहीं होता है। हमारे पास अपने भाग्य को स्वयं आकार देने की शक्ति है। कभी कभी सबसे बड़ी लड़ाइयाँ हमारे भीतर ही लड़ी जाती हैं। प्यार हमेशा एक परिकथा नहीं होता, यह दोधारी तलवार हो सकती है। हमारा वास्तविक मूल्य उन जिंदगियों से मापा जाता है जिन्हें हम छूते हैं, न कि हमारे द्वारा जमा की गई संपत्ति से। साहस डर की अनुपस्थिति नहीं है, बल्कि उसका डट कर सामना करने की क्षमता है। असुरक्षा में सुंदरता है, क्योंकि यह हमारी मानवता की निशानी है। क्षमा करना कमज़ोरी की निशानी नहीं है, बल्कि ताकत का कार्य है।
हम समाज द्वारा हमें सौंपी गई भूमिकाओं से कहीं अधिक हैं। हम अपनी इच्छाओं और सपनों के साथ जटिल प्राणी हैं। स्वयं के प्रति सच्चा होना विद्रोह का सबसे बड़ा रूप है। जीवन भाग्य और स्वतंत्र इच्छा के बीच एक निरंतर नृत्य है। अंत में, यह वे लड़ाइयाँ नहीं हैं जो हम जीतते हैं या हारते हैं जो हमें परिभाषित करती हैं, बल्कि वे चुनाव हैं जो हम रास्ते में चुनते हैं। हम सभी अपने अतीत की जंजीरों से बंधे हुए हैं, लेकिन इससे मुक्त होना हम पर निर्भर है। अंधेरे के बीच हमेशा आशा की किरण होती है। हम सभी त्रुटिपूर्ण हैं, लेकिन यह हमारी खामियाँ ही हैं जो हमें अद्वितीय बनाती हैं। प्रेम वरदान और अभिशाप दोनों हो सकता है। सच्ची शक्ति एक दूसरे से प्यार करने और समझने की हमारी क्षमता में निहित है, चाहे हम कितना भी भटक जाएँ। प्यार हमें वापस घर ले आने की ताकत रखता है। हम सभी अपने अपने जीवन के कहानीकार हैं। कथा का निर्धारण करना हम पर निर्भर है। जीवन आत्मखोज की यात्रा है और कभी-कभी सबसे कठिन सबक ही हमें सबसे अधिक आकार देते हैं। प्यार बिजली की तरह आता है और उसी तरह गायब भी हो जाता है। यदि आप भाग्यशाली हैं तो यह आप पर सही प्रभाव डालता है। यदि नहीं तो आप अपना जीवन उस आदमी के लिए तरसते हुए बिता देंगे जो आपके पास नहीं हो सकता। मैं प्रसन्न चित्त, विशाल और अजेय हूँ, लेकिन मैं हमेशा से ऐसा ही था, केवल मुझे यह कभी पता नहीं था। क्या आप कभी गंभीर नहीं हो सकते? मैंने निराश होकर कहा। यह कठिन है, उन्होंने कहा। जीवन में ऐसा बहुत कम है जो इसके लायक हो। आपकी बचपन की भूख वह है जो आपको कभी नहीं छोड़ती। उम्मीदें आपके रास्ते में छिपी चट्टानों की तरह हैं। वे बस आपको परेशान करती हैं। हृदय स्वयं नियंत्रण से बाहर है। यही इसकी ताकत और कमजोरी है। जो प्रतिशोध का बीज बोती है, उसे उसका खूनी फल अवश्य काटना चाहिए। एक स्थिति अपने आप में न तो खुश है और न ही दुखी है। इस पर आपकी प्रतिक्रिया ही आपके दुख का कारण बनती है। कोई समस्या तभी समस्या बनती है जब आप उस पर विश्वास करते हैं, और अक्सर दूसरे भी आपको वैसे ही देखते हैं जैसे आप खुद को देखते हैं। अपने सम्मान का बदला लेने के लिए एक आदमी की प्रतीक्षा करें और आप हमेशा के लिए इंतजार करेंगे। समय दुख और खुशी दोनों को मिटाने वाला महान उपकरण है। वह बुद्धि जो हमारी अपनी भट्टी में परिष्कृत नहीं है, हमारी मदद नहीं कर सकती। मैंने कुछ ऐसा देखा जिसका मुझे पहले एहसास नहीं था। शब्दों ने ऊर्जा बर्बाद की। इसके बजाय मैं अपनी ताकत का उपयोग अपने विश्वास को पोषित करने के लिए करूँगा कि मेरा जीवन अद्वितीय रूप से विकसित होगा।
पुरुषों के लिए कोमल भावनाएँ हमेशा शक्ति और गौरव से जुड़ी होती हैं। यही कारण है कि कर्ण ने मेरी याचना करने की प्रतीक्षा की, यद्यपि वह मेरी पीड़ा को रोक सकता था। इसीलिए उसने दुशासन को ऐसे कार्य के लिए उकसाया जो उस सम्मान संहिता के विरुद्ध था जिसके द्वारा वह अपना जीवन व्यतीत करता था। वह जानता था कि उसे इसका पछतावा होगा। उसकी उग्र मुस्कान में पहले से ही दर्द की झलक थी। क्या कल्पना हमेशा सत्य को बढ़ा चढ़ाकर या कम नहीं करती है? लेकिन सच, जब इसे जिया जाता है तो यह हमारी कल्पनाओं से कम आकर्षक होता है। हम अपने आप को प्यार करने या उसे रोकने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। अधिक से अधिक हम अपने कार्यों पर अंकुश लगा सकते हैं। हृदय स्वयं नियंत्रण से बाहर है, यही इसकी ताकत और कमजोरी है। पुरुष की शक्ति बैल की चाल के समान है, जबकि स्त्री की शक्ति अपने शिकार की तलाश में सांप की तरह तिरछी गति से चलती है। जानिए अपनी शक्ति के खास गुण। जब तक आप इसका सही ढंग से उपयोग नहीं करेंगे, आपको वह नहीं मिलेगा जो आप चाहते हैं। उसकी बातों ने मुझे उलझन में डाल दिया। क्या शक्ति विलक्षण एवं सरल नहीं थी? जिस दुनिया को मैं जानती थी, वहाँ पुरुषों के पास यह अधिक था। मुझे इसे बदलने की आशा थी।